नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का तक्षशिला पर। और दोस्तों एक न्यूज़ है 19 अक्टूबर, आज की जो न्यूज़ है मैं आपके सामने जो है वो शेयर कर रहा हूँ। न्यूज़ है, ब्रेकिंग न्यूज़ है आपके लिए। मौसम विभाग का जो है अलर्ट है, बंगाल की खाड़ी में जो है वो चक्रवात की आशंका जो है बताई जा रही है और कहा जा रहा है कि इन राज्यों में जो है वो भारत जो है वो भारी बारिश की आशंका जो है वो जाहिर की गई है, है ना। तो इसी पर ये हमारा न्यूज़ है, इसी पर हम लोग जो है वो चर्चा करेंगे और चर्चा करते हुए हम लोग समझेंगे कि समाचार जो है वो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए किस प्रकार से इंपॉर्टेंट है। तो चैनल पर अगर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। क्लासेस के लिंक को अपने सारे मित्रों के साथ जो है व्हाट्सअप, फेसबुक, टेलीग्राम या जिस भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, इंस्टाग्राम, सभी जगह जो है वो आप शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं दोस्तों क्या है समाचार। न्यूज़ है, मौसम विभाग की चेतावनी है। क्या है मौसम विभाग की चेतावनी, इस पर हम बात करते हैं। तो दोस्तों हम देख रहे हैं कि देश के अधिकतर राज्यों में इस समय मानसून की विदाई हो चुकी है, लेकिन दक्षिण भारत में अभी भी हम क्या देख रहे हैं कि मानसून का जो दौर है वो जारी है। पहाड़ों के बारे में बात करें तो कहा यह जा रहा है कि अगले 24 घंटे के दौरान जो है वो बर्फबारी जो है वो पहाड़ में जारी रहेगी। वही उड़ीसा के में हम क्या देख रहे हैं कि उड़ीसा में हमें चक्रवात जो है, एक चक्रवात देखने को मिल रहा है जिसका नाम सी तरंग है। इस पर हम बात करेंगे। आपके सामने ये इंडिया का मैप और इस इंडिया के मैप के माध्यम से हम ये सारे के सारे घटनाक्रम को समझेंगे और समझने के साथ इसको और भी विस्तार पूर्वक जानेंगे। तो दोस्तों आप अपने स्क्रीन पर ये उड़ीसा राज्य देख रहे हैं और उड़ीसा राज्य के बारे में अगर हम बात करें तो कहा जा रहा है किसी बंगाल की खाड़ी में जो है ये सी तरंग आपको देखने को मिलेगा। इस सी तरंग के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों तो इसका नाम जो है वो थाईलैंड के द्वारा की दिया गया है। चक्रवातों का नामांकन कैसे होता है इसके बारे में अभी हम थोड़ी देर में आपके साथ चर्चा करेंगे, जानेंगे। तो ये कहा जा रहा है कि ओडिशा में जो है वो सी तरंग का जो है वो खतरा बना हुआ है। लेकिन इसके अलावा अगर हम पूरे देश के मौसम विज्ञान के बारे में बात करें तो ये कहा जा रहा है कि दिल्ली, उत्तर प्रदेश समेत अधिकतर राज्यों में जो है वो बारिश की गतिविधि अब पूरी तरह से बंद हो चुकी है। उत्तर भारत में इस समय मौसम जो है वो काफी शुष्क बना हुआ है। दिल्ली में आज यानी कि 19 अक्टूबर के मौसम की बात करें तो आज दिल्ली में जो मौसम है उसमें जो न्यूनतम तापमान है वो 18 डिग्री सेल्सियस और जो अधिकतम है वो आपका 32 डिग्री सेल्सियस के आसपास है। दिवाली के पहले अगर हम दिल्ली के मौसम के बारे में बात करें तो हम ये देख रहे हैं कि दिल्ली के पह, का जो मौसम है वो दिवाली के पहले जो है वो लगभग लगभग प्रदूषण का स्तर जो है वो बढ़ता जा रहा है, जिससे लोगों को जो है वो समस्या हो रही है। लेकिन वही दक्षिण भारत में लौटते मानसून के कारण हम क्या देख रहे हैं कि भारी वर्षा जो है इसका अलर्ट जो है जारी है। मौसम विभाग में जो है वो कर्नाटक और केरल के क्षेत्रों के बारे में अगर हम बात करें, आपके स्क्रीन पर ये कर्नाटक और ये केरल आपको देखने को मिल रहा है। तो कर्नाटक और केरल के बारे में जो मौसम विभाग ने ये बात कही है कि कर्नाटक और केरल में जो है वो भारी बारिश जो है वो होने की संभावना है। वहीं उड़ीसा में जो चक्रवात की बात करें तो उड़ीसा में जो है चक्रवात का जो खतरा है वो आपका मंडरा रहा है। चक्रवात उड़ीसा के तरफ जो कहा जा रहा है कि जो सी तरंग चक्रवात है वो उड़ीसा के तरफ तेजी से बढ़ रहा है, जिसका प्रभाव हमें आंध्र प्रदेश के उत्तरी क्षेत्र, ओडिशा और साथ में पश्चिम बंगाल, यानी कि ये तीन राज्य जो आपको पूर्वी भारत में देखने को मिल रहे हैं, बंगाल की खाड़ी से संबंधित कहा जा रहा है कि ये तीन राज्य जो हैं, इस तीन राज्य पे इस चक्रवात का ज्यादा प्रभाव देखने को मिलेगा। स्काईमेट weather की रिपोर्ट के हिसाब से अगर हम बात करें तो ये कहा जा रहा है कि बंगाल की खाड़ी में आगे आने वाले 23 अक्टूबर को जो है ये चक्रवात जो है वो मजबूत हो जाएगा और ये चक्रवात का असर जो है वो 23 अक्टूबर को जो है ये जो कि समुद्री तूफान है सी तरंग जो है वो आ सकता है और इसका प्रभाव जैसा कि मैंने कहा कि इन तीन राज्यों में आपको देखने को ज्यादा मिलेगा, ठीक है ना। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये भी कहा जा रहा है कि जो पहाड़ी क्षेत्र हैं, इन पहाड़ी क्षेत्रों में अगले जो आने वाले 24 घंटे हैं, 24 घंटे में ये कहा जा रहा है कि इस पहाड़ी क्षेत्र में जो है वो भारी बर्फबारी होने के भी संभावना जो है नेक्स्ट 24 आवर्स में ये बातें जो हैं वो कही जा रही हैं। और साथ में दिल्ली सहित पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान और उत्तरी महाराष्ट्र का जो मौसम है वो कहा जा रहा है शुष्क रहेगा। दक्षिण महाराष्ट्र सहित दक्षिण के जो भी आपके भाग हैं यहाँ आपके भारी बारिश की जो है वो संभावना जो है जारी की गई है। और इसके बारे में मौसम विभाग में जो जारी किया वो कहा गया है कि लगभग जो सात राज्य हैं आपके दक्षिण में, चाहे वो तमिलनाडु हो, केरल हो, कर्नाटक हो, आंध्र प्रदेश हो, अंडमान निकोबार द्वीप समूह हो, गोवा हो, महाराष्ट्र हो, इसमें हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। वही तमिलनाडु और केरल के बारे में बात की गई है कि यहाँ भारी बारिश होने की संभावना है। इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट यानी कि आईएमडी यानी कि भारतीय मौसम विभाग के द्वारा जो है इन सात राज्यों को अगर हम बात करें तो इन सात राज्यों को जो है वो एक तरह से अगर हम देखें तो इन्होंने येलो अलर्ट जो है वो जारी कर दिया गया है। ओडिशा की तरफ कहा जा रहा है कि ये जो चक्रवात है जिसको कि हमने शीत तरंग चक्रवात के नाम से जाना है, इसका खतरा जो है वो काफी ज्यादा मंडरा रहा है। और टॉपिक को स्टार्ट करते ही मैंने बताया था कि शीत तरंग का नामांकन जो है वो थाईलैंड के द्वारा जो है वो किया गया है, ठीक है ना। लेकिन मौसम विभाग जो है वो वर्तमान की जो स्थिति बता रहा है उसमें ये बता रहा है कि जो आपका उत्तर अंडमान का जो एरिया है, ये आपके स्क्रीन पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको उत्तर अंडमान का जो है वो क्षेत्र देखने को मिल रहा है। और उत्तर अंडमान का जो एरिया है इसके बारे में ये कहा जा रहा है कि इस क्षेत्र में अगर हम देखें और इसके समीपवर्ती क्षेत्रों में अगर हम देखें तो इस क्षेत्र में और इसके ये आसपास के जो क्षेत्र हैं यहाँ अभी हमें चक्रवात जो है वो एक्टिव मोड में यानी कि सक्रिय कंडीशन में हमें देखने को मिल रहा है। लेकिन ये कहा जा रहा है यानी कि कल, आज बुधवार है, कल बृहस्पति है, गुरु है, कल थर्सडे है, तो कहा जा रहा है कि गुरुवार को थर्सडे के दिन या बृहस्पतिवार के दिन जो है ये दबाव और भी ज्यादा मजबूत होगा और सी तरंग जो है वो बंगाल की खाड़ी में या बंगाल की खाड़ी का जो पूर्व मध्य का एरिया जो है, ये वाला जो एरिया है यहाँ और भी ज्यादा मजबूत होगा और दक्षिण पूर्वी हिस्से में जो है वो और भी ज्यादा देखने को मिलेगा और धीरे धीरे ये उत्तर पश्चिम की तरफ ये जो चक्रवात है ये बढ़ता हुआ जाएगा। 22 अक्टूबर को यह कहा जा रहा है कि 22 अक्टूबर को मध्य बंगाल की खाड़ी में यह चक्रवात जो है वो गहरे दबाव में तब्दील हो जाएगा और 22 अक्टूबर की सुबह जो है वो भारी वर्षा के साथ ही चक्रवात की एंट्री जो है वो उड़ीसा के क्षेत्र में हो जाएगी, जिसकी गति जो है वो 45 से लेकर जो है वो पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से जो है वो चक्रवात जो है वो देखने को मिलेगी, है ना। तो ये स्पीड है 45 से लेकर पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटा के। मौसम विभाग ने एक पूर्वानुमान जो जारी किया गया है और इस पूर्वानुमान के जो जारी करने के बाद जो है वो उड़ीसा सरकार जो है इस पे बहुत ही ज़्यादा सक्रिय हो गई है। डिजास्टर मैनेजमेंट टीम जो है वो उड़ीसा में जो है वो सक्रिय हो गई है और आगे आने वाले दिनों के लिए जो उड़ीसा के सात जिले हैं, ये सात जिले जो कि आपके बंगाल की खाड़ी के साथ जो अपनी सीमाओं को साझा करते हैं, वहाँ डिजास्टर मैनेजमेंट यानी कि आपदा प्रबंधन जो है सक्रिय रूप से काम कर रही है और जितने भी सरकारी कर्मचारी हैं उनकी छुट्टियों को रद्द कर दिया गया है। अब आपके दिमाग में एक प्रश्न होगा कि सर आपने कहा कि इस चक्रवात का नाम सी तरंग जो है वो थाईलैंड के द्वारा रखा गया है, तो एक प्रश्न ये है कि चक्रवात का नाम कौन तय करता है? तो दोस्तों चक्रवात का नाम देने के लिए एक नियम है जिसके लिए वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन यानी कि विश्व मौसम विभाग जो है वो दस अलग अलग क्षेत्रों में आने वाले जो भी आपके tropical cyclone है यानी कि जो भी उष्णकटिबंधीय चक्रवात है उसका नाम उस महासागर के आसपास जितने भी देश सीमा साझा करते हैं उनकी जिम्मेदारी उनको दे दी जाती है। वहां का जो भी साइक्लोन के लिए जो रीजनल बॉडी होती है, जो क्षेत्रीय आपका जो विभाग होता है वो क्या करता है, उसको जिम्मेदारी दे दी जाती है कि वो क्या करे, साइक्लोन का जो है वो नामांकन करे। भारत में चक्रवात की घटना के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों तो भारत में जो चक्रवात है वो द्विवार्षिक चक, चक्रवात का मौसम हमें देखने को मिलता है। पहला जो चक्रवात भारत में देखने को मिलता है वो आपका मार्च और अप्रैल का जो समय है, इस समय भारत में हमें चक्रवात देखने को मिलता है। और दूसरे चक्रवात के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों तो दूसरा चक्रवात हमें जो है, जो कि अगर हम बात करें तो ये आपका अक्टूबर से लेकर जो है वो दिसंबर के बीच में जो है ये चक्रवात हमें देखने को मिलता है, ठीक है ना। लेकिन कभी-कभी हम क्या देखेंगे कि चक्रवात हमें एक तो हमने मार्च से अप्रैल और अक्टूबर से दिसंबर कहा, लेकिन कभी-कभी एक दुर्लभ स्थिति बन जाती है, यानी कि एक एक्सेप्शनल केस बन जाता है। और इस एक्सेप्शनल केस में हमें जो चक्रवात देखने को मिलता है वो चक्रवात हमें कब देखने को मिलेगा, तो जून से सितंबर के बीच में भी कभी-कभी, ये अमूमन होता नहीं है, लेकिन कभी-कभी जून से सितंबर के बीच में जो है वो चक्रवात हमें देखने को मिलता है। सामान्यतः उत्तर हिंद महासागर यानी कि जिसमें कि हम बंगाल की खाड़ी की बात करें या बंगाल की खाड़ी के अलावा अगर हम अरब सागर के बारे में बात करें, ठीक है ना, जो आपका उत्तर हिंद महासागर का क्षेत्र है जिसमें आपको बे ऑफ बंगाल नजर आ रहा है और अरेबियन सी नजर आ रहा है, तो इस क्षेत्र की अगर हम बात करें तो यहाँ आपका उष्णकटिबंधीय चक्रवात हमें देखने को मिलता है, जो कि पूर्व मानसून यानी कि मानसून हमारे यहाँ जून में आता है, अप्रैल से मई का महीना अगर जून का महीना अगर हम ले और मानसून पश्चात यानी कि अक्टूबर से दिसंबर की अवधि में हमें देखने को मिलता है। मई और जून में और अक्टूबर नवंबर के माह में जो हमें चक्रवात देखने को मिलता है उसके उत्पन्न करने के लिए भारी तटीय को जो प्रभावित करने के बहुत सारे, तो इसका वर्गीकरण अगर हम बात करें तो चक्रवातों के उनके उत्पन्न और अधिकतम जो आपके गंभीर परिणाम के हिसाब से जो है इनका नामांकन जो है वो किया जाता है, ठीक है ना। तो ये सारी जो चीजें हैं। अब आपके दिमाग में एक चीज और होगा कि चक्रवात के उत्पत्ति के जो है वो क्या-क्या आपके ठीक है, आ, कैसे कैसे चक्रवात जो है वो उत्पत्ति होते हैं, उसके लिए क्या क्या जो है वो कंडीशंस होनी चाहिए। तो उष्णकटिबंधीय चक्रवात जो है वो एक तीव्र गोलाकार तूफान है जो गर्म उष्णकटिबंधीय महासागरों में उत्पन्न होता है। कम वायुमंडलीय दबाव होता है, तेज हवाएं होनी चाहिए, भारी बारिश और इसकी विशेषता है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात को अगर आप ध्यान से देखें तो इस उष्णकटिबंधीय चक्रवात के जो मध्य है यहाँ आपको जो है वो आपका निम्न वायुदाब का जो क्षेत्र देखने को मिलेगा, जिसको कि हम चक्रवात की आंख या आइज कहते हैं, ठीक है ना। इसके अलावा अगर हम बात करें दोस्तों तो इसके केंद्र का जो आपको जो आसमान देखने को मिलेगा वो साफ देखने को मिलेगा, गर्म तापमान रहेगा, कम वायुमंडलीय दबाव का क्षेत्र मिलेगा, ठीक है ना। और इसी प्रकार के तूफान आपको उत्तरी atlantic और पूर्व प्रशांत क्षेत्र में नजर आएंगे, जिसको कि हम hurricane के नाम से जानते हैं। दक्षिण पूर्व एशिया में अगर आपको चक्रवात जो देखने को मिलते हैं उसको हम टाइफान टाइफून के नाम से हम जानते हैं। इन चक्रवातों की जो गति है उत्तरी गोलार्ध में जो है वो हमें क्लॉकवाइज डायरेक्शन में यानी देखने को मिलेंगी और दक्षिणी उसमें जो है वो माफ कीजिएगा उत्तरी में जो है एंटी क्लॉकवाइज और दक्षिणी में जो है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हमें देखने को मिलते हैं। उष्णकटिबंधीय चक्रवात को बनने के लिए जो परिस्थिति होनी चाहिए वहाँ टेम्परेचर की अगर हम बात करें तो 27 डिग्री सेल्सियस के आसपास का तापमान होना चाहिए, समुद्र का सतह जो बड़ा होना चाहिए, कोरियोलिस बल की उपस्थिति होनी चाहिए, जो हवा है वायु है वो वर्टिकल डायरेक्शन में जो है वो ऊपर की तरफ जाए, कमजोर और निम्न दाब का क्षेत्र या निम्न स्तर चक्रवात परिसंचरण हो, तो ये सारी कंडीशन जो है, ठीक है। तो कैसा लगा ये टॉपिक जरूर बताइएगा, फीडबैक अपना जरूर दीजिएगा, क्लासेस के लिंक जो है वो शेयर कर दीजिएगा। जय हिंद।